Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank's YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद करता हूं आप लोग बिल्कुल अच्छे से होंगे और स्वागत करता हूं आपका आज इस छोटी सी प्यारी सी वीडियो में, जिसमें हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं अबाउट मोटिवेशन। ठीक है, nothing is there in this video about your examination. ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए एक छोटी सी मोटिवेशन वीडियो बनाई है, क्योंकि अभी बस एक डेढ़ घंटे बाद आपका 2023 का जो साल है वो ख़त्म होने वाला है और आपका 2024 का जो साल है वो स्टार्ट होने वाला है। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं, जो भी एस्पिरेंट स्टूडेंट्स मेरे ये वीडियो देख रहे हैं, तो उनसे मैं एक ही सवाल पूछूंगा, क्या आपके पास ऐसा कोई ऑथेंटिक मेथड या फिर कोई टेक्निक या फिर कोई स्ट्रेटजी है जिस फॉर्मूले से आप लोग अपने सपनों को 2024 में साकार कर सक रहे हो? अगर नहीं तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपके पास कोई ऐसा तरीका है तो ये वीडियो आप लोग नहीं देखिए, आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए और इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर दीजिए। फर्दर के 5-6 मिनट आपको वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में मैं जस्ट ये एक छोटा सा प्रोसेस आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग इस नए साल में अपने आप को एक नया आदमी, नया एस्पिरेंट, नया स्टूडेंट और एक नई पर्सनैलिटी खुद को बना सकते हो। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं ये छोटा सा प्यारा सा हमारा सेशन। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले भाई, जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं उन सबको एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, ये जो न्यू ईयर अभी एक दो घंटे बाद आने वाला है, ये आपकी लाइफ का एक नया चैप्टर है। तो ये जो चैप्टर है, साल का पहला पन्ना आप लोग अपने हाथों से साफ सुथरा लिखिएगा। क्यों? क्योंकि जो आपका पूरा साल होगा वो आपके फर्स्ट डे पे डिपेंड रहेगा। ठीक है, अब मेन चीज सब लोग क्या करते हैं, रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन। नहीं, हर साल लोगों का रेजोल्यूशन क्या होता है कि खुद को चेंज करना है। क्या करना है? खुद को चेंज करना है। ठीक है, तो इस बार आप लोग खुद को चेंज नहीं करोगे। इस बार तुमने क्या करना है, रेजोल्यूशन नहीं बल्कि रियलाइजेशन पे काम करना है। ठीक है, रियलाइजेशन पे काम करना है। क्या मतलब है उसका कि भाई 2023 में जो आपने मिस्टेक्स करी, जो आपने गलती करी, उसको आपने 2024 में सुधारना है और आपको एक बेहतर इंसान और एक विनर स्टूडेंट बनाना है। क्लियर? अब एक कोट है आपका Eleanor Roosevelt का, that is the future belongs to those who believes in the beauty of their dreams. आपने अगर कोई खूबसूरत ड्रीम देखा है, उस पे आपको भरोसा है कि आप उसको फॉलो कर लोगे, आप उस ड्रीम को अचीव कर लोगे, तो फ्यूचर आपका है। अब ये एक छोटा सा प्रोसेस है जो मैं आज आपसे शेयर करने वाला हूँ। मेन थिंग इज़ ये वीडियो कोई आपकी एजुकेशनल पर्पस के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आपके मोटिवेशन के लिए है। क्लियर? अब मैं जितना मर्जी मोटिवेशन दे दूं, अगर आपके पास डिसिप्लिन, आपके पास कंसिस्टेंसी नहीं है तो आपको ये मोटिवेशन किसी काम की नहीं है। ठीक है, मोटिवेशन पॉइंट वन परसेंट आपको बूस्ट करती है, बट आपका जो डिसिप्लिन, आपकी जो कंसिस्टेंसी है, वो आपको 99% ग्रोथ पे रखती है। मेन चीज। अब यहाँ पे आते हैं भाई, जो आपका 2023 था, ठीक है, 2023 था, आपने चाहे वीएलडब्ल्यू का एग्जाम दिया हो, चाहे जेकेपीएसआई का एग्जाम दिया हो, या वेरियस एसएससी के एग्जाम दिए हो, या जेकेएसएसबी के एग्जाम दिए हो, आपने वहां पे मल्टीपल फेलियर फेस किए होंगे। ठीक है, ये आपके फेलियर्स हैं इतने सारे। तो अगर 2023 के फेलियर्स को आप यहां अपने 2024 के सक्सेस वाले फेज में अपने पीठ पीछे उठा के ले जाओगे तो जो आपका रिजल्ट है वो फिर से आपको फेलियर ही मिलने वाला है। तो आपको 2023 का जो फेलियर है वो अपने 24 में नहीं लेके जाना है। जो 2023 में बीत गया सो बात गई, उसको अब भूल जाना है, 2024 में उसको लेके आपने नहीं जाना है। नेक्स्ट फर्दर स्टेप आपने क्या करना है, पहली चीज तो आपने 2024 में इस चीज का खास तौर पर ध्यान रखना है। दूसरी चीज आपने क्या चीज ध्यान रखना है, ये आप लोग नीचे एक पिक देख सकते हो, यहाँ पे मैंने डाली हुई है इलस्ट्रेशन के लिए आपको, ताकि जो बंदा देखता है उसको फॉलो करता है। ठीक है, अब मेन चीज जो हम लोग अपने दिमाग को कंज्यूम करवाते हैं, चाहे वो कोई डॉक्यूमेंट्री देख रहे हो, चाहे मूवी देख रहे हो, चाहे बुक पढ़ रहे हो, चाहे कुछ खा क्यों ना रहे हो, जो भी हमारे दिमाग में फीड या थॉट्स कुछ भी जाती है तो हमारे दिमाग में जब वो फीड हो जाता है तो वो वैसी ही एनर्जी हमारे इर्द गिर्द ढूंढता है। ठीक है, अब इंस्टा चला लो, पिज्जा खा लो, पार्टी कर लो, तो आपके पता है आपके दिमाग में क्या है, दैट इज टट्टी ही बनने वाली है। आज की वीडियो भाई साहब मैं दिल से बात करने वाला हूं, यहाँ पे कुछ मेरे को शर्माने की जरूरत नहीं है। तो आप जितनी गंदी चीजें अपने दिमाग को दोगे तो आपके दिमाग से टट्टी ही निकलेगी। ओके, अब फिजिक पे ध्यान दो, नॉलेज पे ध्यान दो, बुक्स पढ़ो, रीड आउट करो, तो आप हीरा बन के निकलोगे। ठीक है, तो आप क्या बनोगे, हीरा बन के निकलोगे। जो आप कंज्यूम करोगे वही आपका भाई साहब अल्टीमेटली प्रोड्यूस होगा। क्लियर? तो what we choose to consume shapes the essence of who we become. ठीक है, जो भी हम कंज्यूम कर रहे हैं वही चीज हमारे को शेप में लाती है क्या क्या हम अभी फ्यूचर में बनने वाले हैं। ठीक है, जो भी हमारे थॉट्स हैं वो हम जो हम अपने माइंड में डाल रहे हैं, जो हमारे इर्द गिर्द की एनर्जी होती है, वो सब चीज़ें जो हम कंज्यूम करते हैं अल्टीमेटली वैसी ही चीज़ें हम प्रोड्यूस करते हैं। तो खास तौर पे आपने ध्यान रखना है किसमें, 2024 में डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो, ठीक है, नेगेटिव चीजों से दूर रहो। तो चूज वाइजली कि आप लोग इस कैटेगरी में फॉल करोगे या इस कैटेगरी में फॉल, फॉल करोगे, ठीक है। तो इस चीज का आ, हल क्या है सर, ठीक है, ये चीज तो पता चल गई क्या चीज है क्या चीज नहीं है। तो इस चीज का हल एक ही है, main thing is that focus on yourself, ठीक है। क्या फोकस करना है तुम्हें खुद पे, फोकस ऑन योर सेल्फ, क्योंकि खुद पे ध्यान नहीं दोगे, तुम्हारी गर्लफ्रेंड है उस पे ध्यान दोगे, फ्रेंड्स हैं उस पे ध्यान दोगे, पेरेंट्स हैं उन पे ध्यान दोगे, वो तो देना है, जरूरी है, but two four seven, two four seven आप अपने पेरेंट्स के साथ गप्पे ही मारने बैठ गए तो लाइफ नहीं बनेगी। आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा। लास्ट में टिप्स दूंगा कुछ मैं आपको, वो चीजें अपने दिमाग में डाल लेना, ये पीपीटी में डाल दूंगा ग्रुप में, डाउनलोड करके प्रिंट करके रख लेना, ये चीजें अपने दिमाग में डालते रहना, देखते रहना, देखते रहना, ठीक है। तो अब मेन चीज, अब आपको खुद को डिस्टेंस करना है किन लोगों से, जिन लोगों की तरह आप बनना नहीं चाहते, ठीक है। चाहे वो आपके फ्रेंड्स ही क्यों ना हो, चाहे वो आपके रिलेटिव्स ही क्यों ना हो, अगर नेगेटिविटी आ रही है छोड़ दो। नेक्स्ट, आपको ग्रोथ कैसे मिलेगी? पहली चीज फोकस खुद पे हो गया, अब क्या करें, नेक्स्ट स्टेप आपके पास आएगा भाई, that is growth, growth, growth. Growth आपको कैसे मिलेगी? आपको कंफर्ट जोन में ग्रोथ कभी नहीं मिलेगी। अगर आप कंफर्ट जोन में हो तो आपको ग्रोथ नहीं मिलेगी। ग्रोथ जोन आपको कहां मिलेगी? कंफर्ट जोन से बाहर निकलोगे तो आपको डर लगेगा। अगर अभी आप डर वाले फेस में हो तो आप ये समझो कि अभी आपने सीखना शुरू करना है, ठीक है। पहला चीज है आपके पास कंफर्ट जोन, उससे आपने बाहर निकलना है तो आएगा आपके पास फियर जोन, तो आपको डर लगेगा यार मैं करूंगा क्या लाइफ में, अगर ये हो गया तो वो हो गया तो कब तक मैं पेरेंट्स पे डिपेंड रहूंगा, कब तक मैं पेरेंट्स से पैसे मांगता रहूंगा। तो नेक्स्ट आपके पास आता है लर्निंग जोन, ठीक है, तब आप सीखते हैं। जब लर्निंग जोन से बाहर निकलते हो उसके बाद आपके पास आता है ग्रोथ जोन, ठीक है। जब ग्रोथ बोन जोन से बाहर आओगे तो, तो आपके पास सक्सेस ही सक्सेस है। तो ये है आपके पास स्टेजेस ऑफ ग्रोथ, जिससे आपकी ग्रोथ बढ़ेगी। अपने आप को ग्रूम करो, अपने आप के ऊपर भरोसा रखो, ठीक है। Main thing is that is focus, ठीक है। ग्रोथ का is okay sir, comfort zone से निकल गए सर, ठीक है सर, लर्निंग जोन में आ गए, ओके, ग्रोथ जोन में आ गए, करें क्या? फोकस करना है, फोकस इज द की। ये आप सबको पता है, जो भी चीजें मैं बता रहा हूं ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप लोगों को नहीं पता, बस मैं सिस्टमेटिक वे में बता रहा हूं कैसे आपको फॉलो करना है। क्लियर? अब प्रोडक्टिविटी कैसे होगी? दिन में एक बच्चा है जो पंद्रह घंटे पढ़ता है, ठीक है, मगर उसके ध्यान तो किताबों में है, ठीक है, मगर दिमाग में कुछ और चल रहा है। फिजिकली उसका हाथ में तो किताब है मगर मेंटली वो कहीं और है, तो वो क्या है? डिस्ट्रैक्टेड वर्क। तो आपको इस चीज से बचना है, ठीक है। आप भले ही दिन में चार घंटे पढ़ो मगर फोकस्ड वर्क होना चाहिए, आपका जो फोकस है वो होना चाहिए बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट शॉर्पली जो चीज़ कर रहे हो उसी पे आपका फोकस होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज प्रोडक्टिविटी. क्या प्रोडक्टिविटी? अब जब आपकी प्रोडक्टिविटी हंड्रेड परसेंट होगी तो आपका जो गोल है वो इजीली आप अचीव कर लोगे। कैसे? आपके जो गोल्स हैं उनको ब्रेक करो। अब जब मैंने लास्ट टाइम भी आपको स्ट्रेटेजी वीडियो बताई थी तो उसमें मैंने क्या बोला था, जो आपके टॉपिक्स हैं उनको सब टॉपिक्स में डिवाइड करना शुरू करो। अब के आपके जो गोल्स हैं, ठीक है, आपका जो गोल है, किसी का गोल है मुझे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट बनना है, किसी का गोल है मुझे एसएससी सीजीएल क्रैक करना है, किसी का गोल है मुझे जेकेपीएससी क्रैक करना है, किसी का गोल है मुझे यूपीएससी क्रैक करना है। तो कैसे होगा भाई? पहली चीज उसको समझना पड़ेगा कि मेरा जो गोल है उसमें क्या-क्या मुझे स्टेप्स उठाने हैं। वो स्टेप्स जो हैं उन स्टेप्स को आप लोगों ने क्या करना है, स्मॉलर स्टेप में डिवाइड करना है, ठीक है। आपके टॉपिक्स हैं उनको सब टॉपिक्स में करो। अब यहां पे आज आप हो, ये है आपका गोल। आप सोचो एक ही दिन में यहां पहुंचूंगा तो ऐसा नहीं होगा, तो आपको डे बाय डे, ठीक है, day by day, day by day आप जाओगे तो आपके लिए वो इजी स्टेप हो जाएगा। इसीलिए कहते हैं कुछ भी पढ़ना हो, कुछ भी चीज करनी हो तो उसको क्या करो, स्टेप बाय स्टेप करो, स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो जो भी चीज है आपका, अगर कोई टॉपिक आप पढ़ रहे हो, ठीक है, उसको क्या करो, सब टॉपिक्स में डिवाइड करो तो आपको इजीली समझ आएगा, ठीक है। एक बड़ा टॉपिक है उसको छोटे टॉपिक्स में डिवाइड कर दो तो आपको इजीली समझ आएगा। ऐसे ही सक्सेस आपकी चलती है। कैसे चलती है भाई? एक स्टेप आप सोचो कि मैं एक थर्टी डेज का महीना होता है, तीस दिन आप लोग क्या बोलो, उनतीस दिन मैं खाना नहीं खाऊंगा, थर्टी डे में आप तीन, तीस के तीस दिन का सारा खाना खा लूंगा, क्या आप खा पाओगे? नहीं, आपके पेट की जो कैपेसिटी है आप उतना ही खा पाओगे, एक दिन का ही खा पाओगे। तो आपके ब्रेन की भी जो कैपेसिटी है पर डे की है, आप सोचो मैं तीस दिन में सारा का सारा डाल लूंगा तो नहीं डलेगा। तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है भाई। तो यहां तक आपको समझ आया होगा। तो नेक्स्ट चीज इज कि भाई यहां तक आपने दिमाग में डाल लिया, सब हो गया। अब दो चीजें आपके पास आती हैं, या तो अभी आप कंफर्ट जोन में रह लो, ठीक है, मस्त रह लो, माँ बाप के पैसों पे ऐश कर लो, आयाशी कर लो, गर्लफ्रेंड से गप्पे मार लो, रात को बाबू सोना कर लो, ठीक है, तो बाद में आपको डिस्कम्फर्ट जोन में जाना ही पड़ेगा, ठीक है। अभी स्ट्रगल होगा, कल को आप लोग मस्त रहोगे, अभी मस्त रहोगे, कल को स्ट्रगल देखना पड़ेगा, ये आपके पास है। या तो चूज कर लो क्या, डिस्कम्फर्ट अभी, कंफर्टेबल लाइफ छोड़ो और कंफर्टेबल लाइफ लेटर ऑन हो जाएगी। अभी थोड़ा सा हार्डवर्क कर लो, ठीक है, बाद में अपना मस्त स्मार्ट लाइफ देना। या तो फिर अभी आ, मस्त स्मार्ट लाइफ जी लो, लेटर ऑन आप लोगों को हार्डवर्क करना पड़ेगा, मजदूरी कर लेना, दिहाड़ियां लगा लेना, बीवी आपकी आपको ताने देगी, तो वैसे आपकी जिंदगी चलती रहेगी। तो इन दो स्टेप्स में से आपको चूज करना है बहुत ध्यान से, केयरफुली। तो अब I hope so चौबीस आ गया है, तो आप लोग अच्छे से ही चूज करोगे, ठीक है। अब लास्ट स्टेप क्या है भाई कि भाई कभी भी आपको लेट नहीं होता कुछ स्टार्ट करने से। अभी भी अगर आप लोगों ने स्टार्ट नहीं करा है किसी भी चीज को तो आज टुडे is the day, ठीक है, आज का दिन ही आपके पास दिन है, बस विद इन वन आवर, ठीक है, वन एंड हाफ आवर, उसके बाद आपका 2024 स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। फर्स्ट जैन अपनी लाइफ का ऐसा दिन बना दो इसको कि भाई साहब जीवन में आपको याद रहे। कैसे? In a few months you will be thanking yourself for starting, ठीक है। एक जनवरी को मार्क कर लो कैलेंडर में और अपने टारगेट्स को अचीव करना शुरू कर दो। तो within few months, six to nine months आप लोगों को खुद ही रियलाइज होगा कि हाँ यार मेरे को जो अचीव करना था मैंने किया, ठीक है। तो अब ये सब चीजें तो ठीक हैं, अब खुद तुमने क्या करने हैं ये कुछ टिप्स दे रहा हूं, इन चीजों पे ध्यान देना भाई। पहली चीज, अपने जो गोल्स है उनको क्लियर कर लो। क्लियर कैसे होंगे उनको ऑब्जेक्टिव्स और ब्रेक कर लो उनको मैनेजेबल टास्क में। अगर आप लोगों ने यूपीएससी, जेकेपीएससी, जेकेएसएसबी का कोई एग्जाम क्रैक करना है तो पहली चीज उसके सिलेबस को डिकोड करो, ठीक है। उसका जो सिलेबस है उसको डिकोड करो कि भाई साहब मुझे पढ़ना कैसा है, उसको जो टॉपिक्स है कैसे कवर करना है, वीकली में मैंने क्या टास्क करना है, वो चीज़ आपने कैसे करना है। पहले आपने अपना गोल को क्लियर कर लो, ठीक है। जब आपका गोल क्लियर होगा तो आपने बनाना है नेक्स्ट is schedule. तो शेड्यूल आपने कैसे बनाना है, जब भी आप रात को सोने जाओ, क्लियर, रात को सोने जाओ, सोने से पहले, ठीक है, रात को सोने से पहले अपना जो शेड्यूल है वो टाइम टेबल अपना बना के सोना है, ठीक है। टाइम टेबल आपने बना के सोना है कि नेक्स्ट डे मुझे क्या करना है भाई, ठीक है। नेक्स्ट डे के लिए आपने टाइम टेबल सोने से पहले क्रिएट करना है ताकि आप जब मॉर्निंग में उठो तो आपके पास कुछ टास्क हो कि मुझे क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है भाई। क्यों मैक्सिमम बच्चे 100 में से 90 स्टूडेंट्स जो होते हैं ना वो वो सुबह उठते हैं उनको पता ही नहीं होता मैंने पढ़ना क्या है। तो वो जो 100 में से 10 जो होते हैं ना, जो क्रैक करते हैं, जो टॉपर्स होते हैं, उन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी बनाई होती है, उनको शेड्यूल पता होता है मुझे क्या करना है क्या नहीं पढ़ना। तो भाई साहब रियलिस्टिक study routine आपने कैसे बनानी है, मैंने जो बताया आपको, ईच एंड एवरी सब्जेक्ट जो आपने अगले दिन पढ़ना है उसको आपने रात में ही सोने से पहले अगले दिन का आपने शेड्यूल बना के रखना है। Next one is prioritise subject. आप लोगों ने अपने सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करना है कि मेरा वीक सब्जेक्ट कौन सा है, मेरा स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट कौन सा है। वीक सब्जेक्ट जो है उसको आप लोगों ने ज्यादा से ज्यादा टाइम देना है। जो आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है आपको पता है भाई मैं लास्ट वीक में भी उसको रिवाइज कर लूंगा। Clear. Consistent revision, main thing is revision is the key, ठीक है, रिवीजन is the key. क्यों ये किस लिए बोलते हैं, मैक्सिमम बच्चे सिलेबस कवर कर लेते हैं, रिवीजन नहीं करते, एग्जाम में जाके मार खा लेते हैं। तो आपने जो पढ़ना है उसको वीकली हैबिट डाल लो, ठीक है, वीकली हैबिट डाल लेना रिवीजन की। जब भी आप इसको रिवीजन करोगे आपके दिमाग में बैठ जाता है। हमारे दिमाग जो होता है, हमारे जो ब्रेन सेल्स होते हैं वो भी वैसे ही होते हैं। कैसे याददाश्त भूल जाते हैं वो, उनको भी याद दिलाना पड़ता है, भाई हमने ये पढ़ा था इसको याद रखना है, ये पढ़ा था इसको याद रखना है, तो वैसे वो याद रहता है। Clear, consistent revision. Clear. Next आपके पास आता है भाई प्रैक्टिस रेगुलरली। जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो उनको सॉल्व करो। कैसे? Previous year papers लगाओ मॉक टेस्ट के थ्रू, और अपने आप को exam pattern के थ्रू वैसा मॉक टेस्ट क्रिएट करो कि दो घंटे जो एग्जामिनेशन का टाइम होता है उस टाइम पे आप स्टडी टेबल पे बैठ जाओ, ठीक है। तो वो दो घंटे का पेपर आपने वैसा ही फील लेके देना है जैसे आप एग्जामिनेशन हॉल में हो, ठीक है। मॉक टेस्ट जितने हो सके मॉक टेस्ट दीजिए, previous year papers दीजिए, फिर आपका सिलेबस कवर होगा। क्यों? आपको जब पता ही नहीं है कौन से टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, किस कौन से टॉपिक्स एग्जामिनर के फेवरेट हैं, तो आप कैसे कवर करोगे। तो हर एक टीचर क्या बोलता है, पहले सिलेबस करो, कवर करो, फिर मॉक टेस्ट लगाओ। मेरा अपोजिट है, ठीक है। एक बार चल के देखो, सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी भाई। क्या करना है आपने, पहले आपने previous year papers उठा लेते हैं, उठा लेने हैं पाँच साल के, उसमें से आपको इजीली पता चलेगा कि एग्जामिनर के फेवरेट टॉपिक्स कौन से हैं, तो आप वो वाले कवर कर लो। ये एक चीज़ बता दूं मैं आपको, एग्जाम में आपके सिलेबस का सिर्फ ट्वेंटी परसेंट आता है, ठीक है। एट्टी परसेंट तो आप आउट ऑफ सिलेबस से पढ़ रहे होते हो, मतलब कि जो आपका पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस है ना, जो क्रीमी टॉपिक्स ट्वेंटी परसेंट हैं सिर्फ वही आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। एक स्ट्रेटेजी बनाऊंगा मैं अभी जेकेएसएसबी जो फा का एग्जाम है उसके लिए कि भाई आपने कैसे सब्जेक्ट वाइज अपने टॉपिक्स को एलोबरेट करना है और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं वो मैं आपको बता दूंगा। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा प्रैक्टिस के बाद, आपकी मेन चीज कि भाई आपका जो लाइफ स्टाइल है वो हेल्दी रखना है 2024 में, ठीक है। स्लीप साइकिल है उसको करेक्ट रखो, exercise करो यार, जिम जाओ, अपना stamina बूस्ट करो, nutrition एक्स्ट्रा लो, ठीक है, प्रोटीन्स इनटेक करो, तो proper sleep होनी चाहिए आपकी, तब जाके लाइफस्टाइल आपकी हेल्दी होगी, ठीक है भाई। नेक्स्ट आपके पास आता है सी क्लेरिफिकेशन। ये क्या चीज़ है भाई कि जब भी हमें डाउट होता है, हमें क्या लगता है हमारा दोस्त से अगर मैं किससे पूछ लूँगा उनको क्या लगेगा कि यार इसको कुछ नहीं आता, ये तो नालायक है। ऐसा नहीं है, जो पढ़ाई में शर्मा गया तो वो समझो गया भाई, ज़िंदगी में फेल है। खाना खाते वक्त और पढ़ाई में कभी भी शर्माना नहीं है, हेजिटेट नहीं करना है, क्योंकि भूखे तुम रहोगे, दूसरे का नुकसान कुछ नहीं होने वाला है। That's why clarification सीख करो, जितना हो सके अपने कंसेप्ट को बिल्कुल बेसिक से क्लियर करो। अगर दस बार भी पूछना है तो पूछो ना यार, क्या डाउट है, ठीक है। तो अपने आप को Positive रखना है, माइंडसेट जो आपका है उसको Positive रखना है। जितने आप Positive रहोगे, आपके दिमाग में जो सेल्स हैं वो भी Positive आपका एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे, तो आपकी जो वाइब्स हैं वो भी Positive रहेंगी, आपकी जो एफॉर्मेशन है वो Positive रखनी है आपने। सुबह उठते ही आपने एक बार तो ज़रूर कहना है जो आपने बनना है भाई, ठीक है। डिस्ट्रैक्शन मेन चीज़ है डिस्ट्रैक्शन। अब जो आपको ये डिस्ट्रैक्शन है इसको डिस करा दो, क्या हो गया ट्रैक्शन, टी हटा दो, क्या हो गया एक्शन।
तो आपने डिस्ट्रैक्शन का एक्शन फॉलो में लाना है, ठीक है? डिस्ट्रैक्शन को हटा देना है भाई। डिस्ट्रैक्शन जितनी भी है आपने हटा देनी है और जो भी आपकी छोटी छोटी विंस हैं वो सेलिब्रेट करनी है कैसे? जैसे आपने डेली बेसिस पे अपना शेड्यूल बनाया है, मैंने ये पढ़ा है, जैसे ही पढ़ लिया तो भाई साहब टेन मिनट्स की नेचर वॉक कर लो या फिर कुछ पेस्ट्री केक वगैरह खा लो, अब चॉकलेट खा लो, सेलिब्रेट करो, हाँ भाई मैंने अपनी आज का टारगेट अचीव कर लिया, ठीक है भाई। तो ये था भाई एक छोटी सी मोटिवेशनल वीडियो आपकी 2024 के लिए, ठीक है। तो साल हमारा ख़त्म होने वाला है। मेरी तरफ से from the Shah Knowledge Bank YouTube channel और Shah Knowledge Bank की तरफ से आप सभी को हैप्पी New Year, आपका नया साल अच्छे से रहे बीते और 2023 में जो आपने गलतियां की हैं 2024 में आप ना दोहराओ। और मेरी यही दुआएं हैं आप सबको कि 2024 आपके लिए लकी रहे और आप सभी लोग कामयाब रहें, ठीक है भाई। दुआओं में याद रखना। मिलते हैं अगली सेशन में, हमारी जो क्लास में होगी, ये तो क्लास नहीं थी। चलिए, गॉड ब्लेस you, पढ़ते रहो, खुश रहो, कीप लर्निंग, कीप शेयरिंग।